मस्कार दोस्तों मैं होज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चेनल ट्यक गाइड आज की इस वीडियो में मैं आप सुभी लोगों को बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल फोन से अपने फेस्बुक पेज पर एक प्रॉपर तरीके से और सही तरीके से आप में वीडियो को कैसे अपलोड कर सकते हैं जिससे आपके वीडियो को वाइरल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हूँ और साथ में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपने वीडियो में टाइटल, टैग, डिस्क्रेप्शन और उसके साथ में थमनेल कैसे लगाएंगे जिस से आपकी वीडियो थोड़ा अच्छी दिखे और वाइरल होने के भी चांसेस अच्छे हूँ तो इसका में complete process इस वीडियो बताने वाला हूँ इसलिए हमारी इस वीडियो को पूरा देखिएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर लिजेगा और साथ में अगर हमारे चैनल पर आप नए आये हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेर करिएगा तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि आप अपने mobile phone से एक आसान तरीके से एक सही तरीके से अपने वीडियो को कैसे facebook page पर upload कर पाएंगे उसको publish कर पाएंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो अपने facebook page पर एक सही तरीके से वीडियों upload करने के लिए आपके mobile phone में दो application होना जोरूरी है पहला आपके mobile phone में facebook application होना चाहिए जिसमें आपका page login होना चाहिए और दूसरा आपके mobile phone में creator studio होना चाहिए जिससे आप thumbnail हो गयरा इसमें आपका page login रहेगा इसमें आपको वीडियों upload करने के लिए यहां उपर option दिखाई देगा plus का इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने चार option आएंगे पहला post का आएगा दूसरा story का आएगा तीसरा आपको real का आएगा चौथा आपको live का आएगा तो जैसा कि हमे वीडियों upload करना है तो यहां पर post के option पर click करेंगे post के option पर click करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा जिसमें आपको यहां पर नीचे photo और वीडियों का option दिखाई देता है इस पे आप click करेंगे इस पे आप जैसे ही click करेंगे तो आपकी gallery open हो जाएगी और वहा page tag और लगा सकते हैं और जो है अपने वीडियों के बारे में जो title लिखना है वो यहां पर आप लिख सकते हैं उसको यहां पर लिख देंगे तो जैसा कि हम यहां पर अपना title डाल दे रहे हैं उसके बाद में आपको next के option पर click करना होगा तो जैसा कि मैंने यहां पर अपना title लिग दिया है कि facebook page पर video कैसे upload करेंगे तो उसके बाद में आपको यहाँ पर next के option पर click करना होगा जैसे कि आप next option पर click करेंगे तो आपकी video upload होना यहाँ पर आपको दिखा दिया जाएगा कि शुरू हो जाएगी लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर अपने video को post now करना है तुरंत अभी post करना है कि आपको यहाँ पर schedule करना है तो अगर schedule के option पर click करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर timing, date औगर आ जाएगा आप यहाँ से schedule करके छोड़ सकते हैं जब भी आप time देंगे वहाँ पर आपका video publish हो जाएगा तो जैसा कि हमें तुरंत यहाँ पर करना है तो post now पर click करेंगे उसके बाद में आप post के option पर यहाँ उपर जो दिखाई दे रहा है इस पर click कर देंगे तो इस पर जैसे ही click करेंगे तो आपकी video यहाँ पर posting में आ जाएगी यहाँ पर दिखाई देगा आपको कि video post हो रही है जैसे ही आपकी video post हो जाएगी उसके बाद में हम चलेंगे creator studio पर और आपको दिखाएंगे कि वहाँ पर thumbnail कैसे लगाना है और आपको description कैसे लिखना है और tag कैसे लगाना है इसका मैं पूरा जारकारी इसमें दे दूँगा तो पहले video upload हो जाने दीजिए उसके बाद में हम आपको creator studio पर लेकर चलते हैं वहाँ पर दिखाते हैं तो जैसे कि यहाँ हमारी video upload हो चुकी है यहाँ पर finishing का option दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पर finishing दिखाई दे रहा है जैसे ही यह finish हो जाता है उसके बाद में हम creator studio पर चलते हैं तो जैसा कि हमारी video upload हो चुकी है और यहाँ पर हम creator studio में अपने आ चुके हैं यहाँ पर आप देखेंगे सबसे उपर हमारी वो video आ चुकी है आपको यहाँ पर एक option मिलेगा video title required का यहाँ पर आप जो नीचे जो आपने दिया हुआ है नीचे thumbnail के नीचे यही आप copy कर लेंगे अगर चाहें तो या फिर आप चाहें तो ऊपर कोई और अच्छा जो है title लिख सकते हैं और इसके साथ में ही आप यहाँ पर tag लगा सकते हैं hashtag करके अगर आप लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं तो जैसा की हम यहाँ पर facebook के सामने ही आप यहाँ पर hashtag लगा देंगे उसके बाद में आब आती है thumbnail की बारी तो thumbnail के लिए यहाँ पर add को आपसन पर क्लिक करें या फिर आप चाहें तो इस सिरिफ यही जो आपके सामने यहाँ पर टिक दिखाई दे रहा है इसी को छोड़ देंगे तो यहाँ के thumbnail का काम करेगा तो इसके लिए आप यहाँ पर सबसे पहले नीचे यहाँ पर जो आपको आपसन दिखाई दे रहा है कि आप thumbnail लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर add पर क्लिक करेंगे तो आपके gallery से यहाँ पर आपको select करने का option मिल जाएगा कि आप thumbnail कहां से लेना चाहते हैं तो thumbnail हमने बना रखा है पहले ही इसको हम select करेंगे select करने के बाद में next के option पर जैसे ही click करेंगे तो आपका thumbnail यहाँ पर लगके आ जाएगा अब देखिए आपकी वीडियो कितनी तो यह आपकी वीडियो यहाँ पर save हो चुकी है और यह आपका जो है facebook page पर यह जो है public कर दिया गया है अगर आप चाहें तो यहीं से आप boost हो गएरा कर सकते हैं अपने page को और आपकी वीडियो यहाँ से जो है boost हो जाएगी जिससे आपके चैनल पर view गएरा आएंगे इसके लिए payment देना होता है तो अगर आप चाहें तो कर सकते हैं नहीं चाहें तो कोई जरूरत नहीं है तो आज के इस वीडियो में हम लोग ने जाना कि आप जो है अपने facebook page पर कैसे वीडियो अपलोड कर सकते हैं एक सही तरीके से उसका मैंने complete process इस वीडियो दिखा दिया है अगर आपको इस वीडियो पसंद आये तो वीडियो को like करिएगा चैनल को subscribe करिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share करिएगा तो आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद